हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका DMarketing Wall. मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज को का टॉपिक है how to use VPN in laptop. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बताना चाह रहा हूं कि आप कैसे VPN को Laptop में इंस्टॉल कर सकते हैं और कैसे उसका यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो गाइज ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है क्योंकि VPN आज के डेट में यूज करना बहुत जरूरी हो गया है, भले ही सिक्योरिटी की बात कर ले, भले ही ईज ऑफ एक्सेस की बात कर ले, ठीक है। तो सारी चीजें आपको बताऊंगा इस वीडियो में और स्पीड टेस्ट वगैरह सब कुछ करेंगे, कंप्लीट डिटेल्ड वीडियो रहने वाला है। तो दोस्तों यहां पर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको एक डिस्काउंट लिंक भी दे रहा हूं जिसके थ्रू जाकर परचेस करने से आपको मिलेगा टोटल 73% का डिस्काउंट, ठीक है। तो लिंक आपको डायरेक्ट डायरेक्टली मिल जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और डायरेक्टली जाकर उसे परचेस कर सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करें, आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो how to use VPN in laptop, ठीक है। तो Laptop में VPN कैसे यूज करते हैं गाइस, देखो यहाँ पर इस वीडियो में मैं जो VPN यूज कर रहा हूँ वो है NordVPN, ठीक है। अब क्योंकि आ, मैं यही यूज करता हूँ हमेशा से, पिछले नौ साल से मैं NordVPN यूज कर रहा हूँ और पिछले नौ साल में एक दिन भी ऐसा नहीं आया है जब मेरा जो VPN है वो मैंने यूज नहीं किया, ठीक है। और पिछले तीन साल से मैंने कभी VPN को डिस्कनेक्ट किया ही नहीं है, है ना, क्योंकि ये बहुत जरूरी हो गया आज के डेट में, जो है VPN का यूज करना बहुत जरूरी है। उसके बहुत सारे फायदे भी है, ठीक है। और नुकसान की बात करें तो बिल्कुल कुछ भी नहीं है, है ना। ये सबसे अच्छी चीज है, VPN दुनिया की एक ऐसी चीज है जिसका यूज करने का कोई नुकसान नहीं है, ठीक है। हाँ, VPN के लिए आप हो सकता है दो तीन साल के लिए आपको कुछ सात हजार रुपये कुछ देने पड़ते हैं, वो मैं दे देता हूँ क्योंकि इसमें आ, मेरा बहुत सारा फायदा भी है, मेरा मेरे काम के लिए भी यूज आता है और ऊपर से मेरी सिक्योरिटी भी है इसमें, ठीक है। तो इसीलिए मैं VPN हमेशा रखता हूँ। तो चलो आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं NordVPN की। NordVPN का मैं यूज करता हूँ, तो कैसे यूज करते हैं देखो गाइज, यहाँ पे सबसे बड़ी चीज जो है, अभी अभी मैंने NordVPN कनेक्ट करके रखा हुआ है। व्हाट इज माई आईपी, ये मैं सर्च कर रहा हूँ और कोई भी वेबसाइट ओपन कर सकते हैं, ये वाला ओपन कर लेते हैं। ये हमारा आईपी एड्रेस मैं अभी चेक कर रहा हूँ। अभी आप देख सकते हो मेरा आईपी एड्रेस क्या बता रहा है यहाँ पे, one five seven dot nine seven dot one three four dot five eight. कोई लेना देना नहीं है इसका मेरे आईपी एड्रेस के साथ, ठीक है। लेकिन अभी फिलहाल के लिए मेरा आईपी एड्रेस यही है, ये बिल्कुल बराबर है, ठीक है। सिटी कौन सी, Seattle, region Washington, country US. मैं इंडिया में बैठा हूँ, है ना, आ, पर हाँ मेरा जो आईपी एड्रेस बताता है वो यूएस का बता रहा है, ठीक है। तो ये इस तरीके से अभी मैं कुछ भी सर्च करूंगा ना गूगल पे तो कोई भी मुझे ट्रैक नहीं कर पाएगा, और अगर वो ट्रैक करता भी है तो वो यूएस के इस आईपी एड्रेस को ट्रैक कर, ट्रैक कर पाएगा, मेरे ओरिजिनल आईपी एड्रेस को नहीं, ठीक है। तो ये एक फायदा होता है, ये तो एक फायदा है, ठीक है। और अगर हम गूगल डॉट कॉम की बात कर लें, ठीक है, यहाँ पर आप कुछ भी सर्च वगैरह करते हो तो यहाँ पर भी जो सर्च के रिजल्ट्स वगैरह आते हैं, आप एडवांस सर्च में जाके यूएस वगैरह सेट करते हो ना, जो हमारा आ, जो मेनली हम जो करते हैं यहाँ पर, जब भी हमें कुछ यूएस का कुछ रिजल्ट चाहिए होता है हम इस तरीके से सर्च करते हैं, ठीक है। तो फिर क्या होता है कि यूएस के रिजल्ट्स वगैरह हमारे सामने आते हैं। तो अभी फिलहाल जो चीज मैंने यहाँ पे कर रखी है ना वो भी वही चीज है, VPN कनेक्ट करने से जो रिजल्ट्स आएंगे वो यूएस के आएंगे। और ऊपर से अगर मैं यूट्यूब चलाता हूँ तो मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ, अगर यूट्यूब चलाते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर ज्यादातर जो वीडियोस आएंगे यहाँ पे सामने, वो ज्यादातर वीडियोस क्या रहेंगे, वो इंडिया के बाहर के लोगों के वीडियोस रहेंगे, ठीक है, इंडिया के अंदर के बहुत कम वीडियोस रहते हैं। तो अगर मैं चाहता हूँ कि मुझे यूएस के कुछ लोगों के वीडियोस वगैरह देखने हैं, तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं VPN को यहाँ पर कनेक्ट करके यूएस के जो वीडियोस है, जो ट्रेंडिंग चीजें यूएस में चल रही है, वो सब चीजें यहाँ पर देख सकता हूँ, है ना। तो ये एक, ये तो छोटी छोटी चीजें हैं जो कि इफेक्ट करती है। ओके, तो VPN मेनली किन चीजों के लिए यूज किया जाता है गाइस? एक तो ये रहता है कि कोई भी एडवर्टाइजिंग कंपनी हमें ट्रैक नहीं कर सकती। जैसे क्या होता है कि हम अगर ई कॉमर्स मतलब फ्लिपकार्ट, अमेज़न से कुछ भी ऑर्डर करते हैं, ठीक है, तो जब हम उनके साइट को विजिट करते हैं बिना VPN के, तो एक बार विजिट किया और अगली बार दोबारा विजिट करते हैं तो प्राइसेस बढ़ जाती है, ठीक है। अगर मैंने किसी प्रोडक्ट को कार्ट में ऐड कर दिया तो प्राइस बढ़ जाएगा, किसी प्रोडक्ट को थोड़ी देर तक देख लिया तो प्राइस बढ़ जाएगा, लेकिन VPN के साथ अगर आप ऐसा करते हो तो नहीं बढ़ेगा, है ना। तो ये एक फायदा होता है VPN का। अगली चीज, हम अभी एक इनकॉग्निटो विंडो ओपन करेंगे क्योंकि यहाँ पर तो मेरा ईमेल आईडी लॉगिन है। तो Google Play Store email ID अगर इंडिया में बनी है तो डेफिनेटली वो जो रिजल्ट दिखाएगा वो भी इंडिया का ही दिखाएगा। तो यहाँ पर हमने आ, ओके सो यहाँ पर मैं इसको एक बार अगेन यूएस से कनेक्ट कर देता हूँ। ओके, कनेक्ट हो गया। मैं इसको एक बार रिफ्रेश कर लूंगा। देखो अभी नॉर्मली क्या होता है कि अगर हम आ, इंडिया में गूगल प्ले स्टोर को ओपन करते हैं और अगर यहाँ पर इस केस में टिकटॉक सर्च करते हैं यहाँ पे, तो क्या होगा, हमारे इंडिया में टिकटॉक नजर नहीं आएगा, लेकिन यहां पर यूएस में टिकटॉक नजर आ रहा है। क्यों? इसका सबसे बड़ा रीजन यही है कि इंडिया में टिकटॉक बैन है, यूएस में नहीं है। तो अगर अभी मैं चाहूं तो ये टिकटॉक को इंस्टॉल कर सकता हूं। अगर VPN अगर मैं मोबाइल में कनेक्ट कर लूं, ठीक है, और यूएस को कनेक्ट कर लूं, तो मैं अपने मोबाइल में टिकटॉक यूज कर सकता हूं, जितनी देर चाहूं उतनी देर कर सकता हूं, जो करना चाहूं टिकटॉक के साथ कर सकता हूं मैं, ठीक है। मैं टिकटॉक पे वीडियोस डाल सकता हूं, मैं टिकटॉक पे वीडियोस देख सकता हूं, सब कुछ कर सकता हूं, ठीक है। और नेक्स्ट चीज, कभी भी कभी भी गलती से भी किस कोई भी पब्लिक वाईफाई अगर आप यूज करते हो, है ना, तो हमेशा VPN चालू रखना, क्योंकि पब्लिक वाईफाई कभी भी कॉम्प्रोमाइज हो सकती है। इस चीज का हमेशा ध्यान रखना, हमेशा पब्लिक वाईफाई में VPN यूज करना, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। अगली चीज, अगर आप कुछ भी टॉरेंट से डाउनलोड करना चाहते हो, कोई मूवीज वगैरह डाउनलोड करना चाहते हो, तो उस टाइम भी आपको जो है यूज कर लेना चाहिए, क्योंकि टॉरेंट की ज्यादातर वेबसाइट जो होती है वो इंडिया में बैन है। और अगर आप वैसे देखो, मैं ये नहीं कह रहा कि मूवीज डाउनलोड करो, है ना, तो अगर आप उसको ओपन करना तो बहुत सारे लोग इस चीज के लिए भी VPN यूज करते हैं। अगली चीज, जैसे मैं हूं, मैं इंटरनेशनल क्लाइंट्स के लिए एसईओ वगैरह करता हूँ तो मुझे VPN इसीलिए चाहिए होता है। मेनली मैंने VPN इसीलिए लिया था, फिर धीरे धीरे आदत हो गई VPN की, तो हमेशा यूज करता हूँ। ये हो गया। नेटफ्लिक्स, अमेजॉन प्राइम जैसे ओटीटी प्लेटफॉर्म्स में जो जियोलॉजिकल लोकेशंस में जो जो शोज बैन है, ठीक है, उन शोज को अगर आपको देखना है तो अलग-अलग जगह का VPN यूज करो और उन सारे शोज को आप देख सकते हो, ठीक है। तो कुछ इस तरीके के यूजेस है। और इसके अलावा गेम खेलने के लिए यूज कर सकते हो आप, ऐसे बहुत सारे कैपकट यूज करने के लिए यूज कर सकते हो, ऐसे बहुत सारी चीजें हैं जिसमें आप VPN का यूज कर सकते हो। VPN हर तरह से आपके काम आता है, ठीक है। तो अब VPN यूज करते कैसे है, ये तो बात हो गई कि हमने VPN के बारे में इतनी बात कर ली, VPN यूज करते कैसे। देखो ये है एक VPN software जो आपके सामने NordVPN, तो मैं इसे हमेशा यूज करता रहता हूँ। तो अभी फिलहाल के लिए सबसे पहले देखो ये मैंने VPN कनेक्ट करके रखा हुआ, मेरे इंटरनेट की जो स्पीड है वो है हंड्रेड एमबीपीएस, ठीक है। तो अब मैं चेक करूंगा कि मेरा ये जो VPN है मुझे कितना स्पीड देगा। और कोई भी VPN जो हंड्रेड एमबीपीएस के प्लान में 75 से 85 के बीच में स्पीड दे दे वो VPN अच्छा है, ठीक है। और जरूरी नहीं है कि 6000 सर्वर्स देता है कोई VPN, हर सर्वर में आपको इतना स्पीड दे जरूरी नहीं है। और 6000 सर्वर चाहिए किसको, इतना सर्वर किसी को चाहिए नहीं होता है, ठीक है। लेकिन मिल रहा है, अच्छी बात है। तो 6000 के 6000 सर्वर्स में 6500 सर्वर्स के आसपास कुछ देता है NordVPN, और एक साथ हम 10 डिवाइस में यूज कर सकते हैं NordVPN को। ये भी एक बहुत बड़ा रीजन है कि मैं रखता हूँ, क्योंकि मेरे पास 8-10 डिवाइसेस है अगर मोबाइल लैपटॉप की बात कर रहा हूँ तो, ठीक है। तो मैं सब में कनेक्ट करके रखता हूँ, तो इसीलिए भी मैंने NordVPN यूज किया हुआ, सबसे ज्यादा यही देता है, ओके। तो यहाँ पे मैं इसका स्पीड टेस्ट करके देखता हूँ एक बार। आ, इसके लिए हम फास्ट डॉट कॉम का यूज करेंगे और ऊकला का भी यूज करेंगे, जो कि हमारा स्पीड टेस्ट डॉट नेट है, वो भी करेंगे। तो यहाँ पे ये लोड हो रहा है, ओके, 77 का स्पीड ये देता है हमें। नेक्स्ट, अब हम स्पीड टेस्ट डॉट नेट का यूज करेंगे। ओके फाइन, तो अब हम गो पे क्लिक करते हैं। 77 बताया और यहाँ पर भी 77 है। ओके, हाँ, पहली बार इन दोनों का जो रिजल्ट है वो मैच हुआ है, बाकी यूजुअली मैच होता नहीं है। और अपलोड का स्पीड इसका बता रहा है 120, 130, 100। अपलोड का स्पीड हमेशा थोड़ा ज़्यादा रहता है, जो हमारा नेट का स्पीड होता है उससे बीस तीस एमबीपीएस हमेशा ज़्यादा रहता है, तो वन फोर्टी थ्री एमबीपीएस यहाँ बताया। अब इसमें अगर अपलोड का स्पीड हम देख लें तो यहाँ पर अपलोड का स्पीड ट्वेंटी नाइन एमबीपीएस बता रहा है, जो कि जिसका उसके साथ कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। अगर मैं इसको रिफ्रेश करूंगा तो ये स्पीड यहाँ पर अलग बताएगा। कोई बात नहीं, हम एक और जगह से, एक और जगह से टेस्ट करके देखेंगे। हम इन दोनों को बंद कर देते हैं, दोनों बंद कर दिए हमने। अब एक और जगह से हम टेस्ट करके देखेंगे।
और भी जगहों से टेस्ट करके देखते हैं, लेकिन जो हमारा वीडियो है वो काफी लंबा हो जाएगा। तो यूके से टेस्ट कर लेते हैं। यूके में ग्लासगो, मैनचेस्टर, चलो मैनचेस्टर टेस्ट करते हैं। मैंने बहुत कम यूज किया है मैनचेस्टर को अभी तक, तो हम क्या कर लेंगे, मैनचेस्टर को टेस्ट करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर चलते हैं और यहाँ पे सबसे पहले तो fast dot com, okay, hundred, hundred M P S बता रहा है, जो कि हमारा एक्चुअल इंटरनेट का स्पीड है। तो ये फुल जितना है उतना पूरा बता रहा है। अब हम यहाँ पर स्पीड टेस्ट डॉट नेट को भी चेक करेंगे। अभी हम यूके से मैनचेस्टर से जो है टेस्ट कर रहे हैं। इसे क्लोज कर देते हैं और अब हम इसको टेस्ट करते हैं। 102 डाउनलोड स्पीड, 149 अपलोड स्पीड। तो गाइज यहाँ पे डाउनलोड स्पीड है 102 और 149, और यहाँ पर अगर बात कर ले जो है हमारा 100 एमबीपीएस और अपलोड स्पीड भी 100 एमबीपीएस बता रहा है। तो ये बेटर सर्वर था, है ना। जो फास्टेस्ट सर्वर्स आपको लगते हैं, जो अच्छे हैं, वो आप ज्यादा यूज कर सकते हो। ठीक है, तो हमने ये स्पीड टेस्ट तो कर लिया। अब गाइज यहाँ पर इस तरीके से आप कनेक्ट कर सकते हो। अब देखो यहाँ पर कंट्री वाइज तो ये मैंने आपको बता दी, यहाँ पे सारे कंट्रीज की पूरी लिस्ट आ जाती है और जो भी रिसेंटली हम कनेक्ट करते हैं ना, वो सारे जगहों का जो है आपको नाम यहाँ पर दिख जाता है। ठीक है, अब आपको मान लो ये 6000 सर्वर्स की जो हमने बात की थी, ये कैसे निकालेंगे हम, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो सर्च ऑप्शन है ना, यहाँ पे इसमें हैश टाइप करेंगे। हैश टाइप करते ही अल्फाबेटिकल ऑर्डर से जितने भी कंट्रीज हैं उन सब का सारे के सारे सर्वर्स हमारे सामने आ जाएंगे। ठीक है, तो आपको ये hash double six five, double triple six, double six seven, इस तरीके से जो भी हैश कोड्स है ना यहाँ पे, आपको इनको याद रखना है कि आपने पिछली बार कौन सा यूज किया था। अगर आपको दोबारा उसे यूज करना है तो अलग-अलग जो होगा आपको यहाँ पे मिल जाता है। अभी फॉर एग्जाम्पल हमारे पास बीच में कुछ टाइम के लिए जब इंडिया में NordVPN खास इसलिए बन जाता है क्योंकि इंडिया में इंडियन गवर्नमेंट ने बोला था कि अगर नॉर्ड किसी भी होस्टिंग, किसी भी VPN कंपनी को अगर इंडिया में काम करना है तो उनका लोग जो है देना पड़ेगा गवर्नमेंट को, यानी कि डाटा देना पड़ेगा। और अगर VPN वालों ने अपना डाटा दे दिया तो फिर बचा ही क्या VPN में, फिर तो VPN के बिना चलाओ। अगर डाटा किसी के पास चला गया VPN का तो जो भी VPN कंपनी खुद नहीं रखती है वो डाटा, है ना। तो अब बोला कि VPN कंपनी को खुद को डाटा रखना पड़ेगा और वो डाटा गवर्नमेंट को देना पड़ेगा, यानी कि इंडियन गवर्नमेंट। तो जो भी अच्छी कंपनीज थी सबने मना कर दिया और उन्होंने देश छोड़ दिया। ठीक है, थोड़ी दिक्कत आई, मुझे भी दिक्कत आई उस टाइम पे, क्योंकि इंडियन सर्वर्स जो है बीच में बंद कर दिया था। जैसे ही देश छोड़ा सिर्फ इंडियन सर्वर्स हट गए थे। तो अब क्या हो रहा है, वापस इंडियन सर्वर्स आ गए। अब क्या है, इंडिया में नहीं है, इनका जो सर्वर है वो इंडिया में नहीं है, लेकिन सिंगापुर में रखे हमें वर्चुअली इंडियन सपोर्ट दे रहे हैं, तो इसीलिए अब ये और भी ज्यादा खास बन गया। तो NordVPN ने भी ये किया, एक्सप्रेस VPN ने किया, सर्फशार्क ने किया, जो सबसे पहले करने वाली जो कंपनी थी वो थी NordVPN। इसीलिए NordVPN में ज्यादा यूज करता हूँ क्योंकि सबसे ज्यादा मुझे भरोसा NordVPN पे है और इनका जो स्पीड है वो पूरे मार्केट में टॉप स्पीड है, ठीक है। तो ये रीजन रहता है। तो गाइस इसका जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप अगर खरीदना चाहते हैं तो खरीद सकते हैं। इसका मंथली चार्जेस ज्यादा होते हैं लेकिन ईयरली चार्जेस बहुत कम होते हैं, है ना। सात साल में आप कुछ सत्ताईस महीने के लिए, सॉरी सात हजार रुपए में आप सत्ताईस महीने के लिए जो है यूज कर सकते हैं, यानी कि दो साल प्लस थ्री मंथ्स की एक्स्ट्रा VPN सर्विस आपको मिल जाती है, ठीक है। और अब इसमें कुछ और भी चीजें हैं, जैसे कि अगर हम बात कर लें यहाँ पे, इसको हटाते हैं हम एक बार और स्पेशलिटी सर्वर चले जाते हैं, तो डेडिकेटेड आईपी मिलेगा आपको यहाँ पे और डबल VPN भी मिलेगा। डबल VPN क्या करता है, अभी जैसे कि हमें कनेक्ट करना है ओके स्विट्जरलैंड में, ठीक है, तो अब ये क्या करेगा, ये इंडियन सर्वर से स्विट्जरलैंड में कनेक्ट नहीं करेगा, यानी कि मेरे खुद के आईपी एड्रेस से स्विट्जरलैंड में कनेक्ट नहीं करेगा, ये बीच में एक और कंट्री से होते हुए स्विट्जरलैंड में कनेक्ट होगा। मैं बताता हूं आपको। तो अब आप देख सकते हो डबल VPN स्वीडन से होते हुए स्विट्जरलैंड में जा रहा है, ठीक है। एक और एग्जांपल देख लेते हैं, फ्रांस से कनेक्ट करते हैं और अब यूके से होते हुए फ्रांस में जा रहा है, इसीलिए इसको डबल VPN बोलते हैं, है ना। तो इसको ट्रैक करना और भी ज्यादा इंपॉसिबल है। देखो वैसे तो वो भी इंपॉसिबल ही है, VPN को ट्रैक करना तो पॉसिबल नहीं होता है, लेकिन डबल VPN एक एक्स्ट्रा फीचर है गाइस। ये इसलिए है क्योंकि अगर कभी कोई सॉफ्टवेयर किसी तरह का बन भी गया जो ट्रैक किया जा सकता है जिसके थ्रू, तो नहीं होगा क्योंकि ये डबल VPN लगा दिया। ऑफस्केटेड सर्वर्स अलग से मिलते हैं, ऑनियन ओवर VPN जो कि हमारा टॉर ब्राउजर रहता है, वैसा फीचर भी आपको यहाँ पर मिल जाता है। अब ये तो हो गई सारी कहानी VPN की। अब आपको यहाँ पर थ्रेट प्रोटेक्शन मिल जाता है, फाइल शेयरिंग कर सकते हो मैशनेट का यूज करके, थ्रेट प्रोटेक्शन आपको यहाँ मिल जाता है। जैसे कि अभी यहाँ पर बात करूँ तो आपको वेब प्रोटेक्शन मिलता है, फाइल प्रोटेक्शन मिलता है और वल्नरेबिलिटी डिटेक्शन भी आपको यहाँ पर मिल जाता है। अब वेब प्रोटेक्शन क्या करता है, क्रोम में जब भी आप कोई भी वेबसाइट ओपन करते हो तो अगर वो वेबसाइट सेफ नहीं है तो ये आपको उससे प्रोटेक्ट कर देगा। फाइल प्रोटेक्शन, कोई भी फाइल में वायरस वगैरह कुछ होगा तो ये डिटेक्ट कर लेगा और उसे रिमूव कर देगा, बिल्कुल एंटीवायरस की तरह काम करेगा। वल्नरेबिलिटी डिटेक्शन यानी कि कोई भी सॉफ्टवेयर जो कि आपने इंस्टॉल करके रखा हुआ, अगर कुछ भी अजीब हरकतें करेगा Laptop में, किसी भी तरह का मैलवेयर वगैरह अगर उसमें हुआ तो वो भी ये डिटेक्ट करके रिमूव करके देगा। अब इसके अलावा फाइल ट्रांसफर कर सकते हो मैशनेट का यूज करके, ठीक है। मैशनेट ऑन करो। अब मैशनेट क्या होता है, ब्लूटूथ जैसी चीज होती है, लेकिन ब्लूटूथ से बहुत फास्ट होता है, इसको ब्लूटूथ जैसा मत समझ लेना। मोबाइल में भी मैशनेट ऑन करो, Laptop में मैशनेट ऑन करो। अब मोबाइल में आप कोई भी फोटो खींचो, मैशनेट के थ्रू भेज दो, Laptop में आ जाएगा, ठीक है, और बहुत तेजी से आता है, तो इसीलिए मैशनेट बहुत खास हो जाता है, ठीक है। पूरा क्लाउड ट्रांसफर यहाँ पर हो जाता है।
बाकी यहाँ पर फिर से मैशनेट की बात हो रही है और इसके अलावा डार्क वेब मॉनिटर भी है जो कि आपको ऑनलाइन हमेशा प्रोटेक्टेड रखेगा किसी भी तरह हैकर्स वगैरह से, ठीक है। तो गाइज ये है पूरा एक VPN का ओवरऑल, मतलब मैंने आपको यहाँ पर सारी चीजें समझा दी है। अब आपको अगर VPN यूज करना है तो we NordVPN का जो फ्री ट्रायल जो होता है वो मोबाइल में ले सकते हो, लेकिन आप Laptop में नहीं ले सकते, ठीक है। तो आप अगर मोबाइल में ट्राई करना चाहते हो तो आप ट्राई कर सकते हो मोबाइल में, ठीक है। आप कुछ एक दिन के लिए, दो दिन के लिए कुछ आप ट्राई कर सकते हो। और बाकी अगर आप Laptop में यूज करना चाहते हो, हमेशा यूज करना चाहते हो, तो गाइस लिंक डिस्क्रिप्शन और डायरेक्टली उसका यूज कर सकते हो, आप जाके उसको परचेस कर सकते हो। आपको कुछ छह हजार रुपए या साढ़े छह हजार रुपए में सत्ताईस महीने का VPN मिल जाता है, ठीक है। तो आप उसे चाहो तो खरीद सकते हो, ठीक है। और मार्केट में और भी बहुत सारे VPN अगर आप और रिसर्च करना चाहते हो रिसर्च कर सकते हो, लेकिन मैं मेरे पिछले नौ साल के अगर बात करूं तो नौ साल से मैं VPN यूज कर रहा हूं, वो भी NordVPN। इसके बीच में मैंने साइबर गोस्ट यूज किया है, मैंने अवीरा का VPN यूज किया हुआ है, मैंने प्योर VPN यूज किया है, मैंने प्रोटोन VPN यूज किया है, सॉफ्टशार्क यूज किया है और एक्सप्रेस VPN भी यूज किया है। और इसके अलावा भी एक और VPN यूज किया था, मुझे उसका नाम, वो सबसे सस्ता वाला था, ठीक है। वो अब नहीं बेचते, अब इंडिया में वो VPN बिकता ही नहीं है, है ना, वो मैं उसका नाम भूल गया, वो सबसे सस्ता था। और उसके बाद जो सबसे सस्ता VPN है वो है NordVPN, ठीक है। सो गाइज मेरे हिसाब से मुझे लग रहा है आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। फिर भी अगर कोई डाउट हो तो कमेंट करके पूछ सकते हो, वीडियो से लाइक जरूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियोस के भी नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज वीडियो में इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा होगा। अब यहाँ पर दो और वीडियो जिनके अंदर मैंने VPN के बारे में और भी ज्यादा डिटेल में समझाया हुआ था, आप उन वीडियोस को भी जरूर देख सकते हो। और गाइस अगर आपको ये वाला वीडियो वीडियो लाइक जरूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियोस की भी नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज वीडियो में इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।